Hey friends, welcome you on Siddharth live. और आप लोगों के लिए आज एक बहुत ही बेहतरीन वीडियो लेकर आया हूं। बहुत सारे लोगों का मन होता है कि XE पेपर्स के साथ हम गेट देते हैं, पर उन्हें ये नहीं पता होता है कि XE पेपर के पास उनके पास क्या अपॉर्चुनिटीज होंगी। As we know like XE paper के थ्रू आप पीएसयूज तो जा नहीं पाएंगे, बट ये है कि M.TECH में बहुत सारी आईआईटीज में, एनआईटीज में आपको एडमिशन मिल जाएगा। पर बहुत सारे लोगों को ये नहीं पता होता है कि यार हम M.TECH में जाएंगे तो पर M.TECH में हमें अपॉर्चुनिटी क्या मिलेगी। कुछ लोग मैकेनिकल से गेट देते हैं, कुछ लोग XE से गेट देते हैं। अगर उनका XE का गेट का स्कोर बेटर आता है तो उन्हें पता तो होना चाहिए ना कि उनको M.TECH में बेहतर ब्रांच मिल सकती है या XE से गेट पेपर देने का कोई मतलब ही नहीं था। मैं आप लोगों को सबसे पहले ये बताना चाहूंगा कि मैंने कोशिश की है कि मैं अपने IITs की सारी ब्रांचेस को कवर कर लिया जाए, क्योंकि XE के NITs के लिए मैं ऑलरेडी वीडियो बना चुका हूं, वो जाकर आप मेरे चैनल पर देख सकते हैं, प्लेलिस्ट बनी हुई है M.TECH कट ऑफ की। पर क्या हो रहा है कि IITs हर साल XE में M.TECH ब्रांचेस बढ़ा रही है, क्योंकि XE के पेपर बहुत ज्यादा प्रमोट हो रहा है, क्योंकि अब ये मैकेनिकल के साथ सेकंड पेपर ऑप्शन में आ गया है। यहाँ गाइस देख सकते हैं Unacademy लेकर आए हैं आप लोगों के लिए इवॉल्व बैच फॉर gate 2023। एक बाइलिंगुअल बैच है मैकेनिकल का, बैच डी 2 फरवरी से स्टार्ट हो रहा है। यहाँ पर अगर आपको ज्यादा डिटेल्स चाहिए तो यहाँ पर कॉल नंबर दिया गया है, जिसे थर्मोडायनेमिक्स में J S Gill sir start करेंगे। जे एस गिल सर से मैं खुद पढ़ा हूँ, बहुत अच्छी फैकल्टी हैं, एक्स बार्क साइंटिस्ट भी हैं वो। तीन सवा तीन बजे से ये बैच स्टार्ट हो जाएगा। इसके साथ स्टार्ट हुआ है यहाँ पर फाउंडेशन बैच Unacademy की तरफ से, बाइलिंगुअल है मैकेनिकल बैच बी, जिसे general aptitude Saurabh Thakur sir start करने वाले हैं। इसके साथ साथ यहाँ पर top faculties like Praveen Kulkarni sir, S K Mondal sir, Devendra Negi sir जैसे बड़े बड़े टीचर यहाँ पर पढ़ाने वाले हैं। एक और बैच है यहाँ पर gate 2024 के लिए एक बैच एसेंट, जो कि फाउंडेशन बैच है। और जो ये एसेंट बैच है ये 2 साल का प्रोग्राम है। यहाँ पर मतलब एक तरह से आप 2024 के लिए गेट के लिए तैयारी कर रहे हैं। बाइलिंगुअल है, मैकेनिकल बैच डी है, जो स्टूडेंट इंजीनियरिंग कॉलेज में उनके लिए बेस्ट है। जैसे थर्मोडायनेमिक्स में जेएस गिल सर स्टार्ट करेंगे, थर्मोडायनेमिक्स सब्जेक्ट आप लोगों को सबसे पहले पढ़ाया जाएगा, 2 फरवरी से स्टार्ट हो रहे हैं। आप लोगों को बस क्या करना है, लिंक सारी डिस्क्रिप्शन में ऑलरेडी गिवन है, आपको मेरा कोड यूज करना है SID12334, और कोड भी आपको डिस्क्रिप्शन में लिख दिया है, 10% का डायरेक्टली यहाँ पर ऑफ आपको मिल जाएगा।
सबसे पहले बात करते हैं हमें आईआईटी खड़गपुर की, जो कि एक बहुत ही अच्छा आईआईटी है। ऑलमोस्ट इसका 4 या 5 रैंक एनआईआरएफ में आता है और प्लेसमेंट भी काफ़ी अच्छा होता है। तो सबसे पहले XE से इसमें अपॉर्चुनिटी मिलती है क्रायोजेनिक इंजीनियरिंग में, energy studies, climate engineering, rubber technology, ocean engineering, aerospace engineering बहुत अच्छी ब्रांच है, इसका प्लेसमेंट बहुत अच्छा है, इसका कट ऑफ थोड़ा हाई रहता है लेकिन इसका प्लेसमेंट बहुत अच्छा है। Food process engineering, metallurgy engineering, quality and reliability भी बेस्ट ब्रांच है मैं कहूंगा। लोग इसे मैकेनिकल के ऊपर भी प्रेफर करते हैं, मैं आपको सही बताऊं तो। Science and functional material engineering, ये आईआईटी खड़गपुर से आपको ऑप्शंस मिलते हैं XE के थ्रू एडमिशन लेने को। हम आ जाते हैं आगे आईआईएससी बेंगलोर में। आईआईएससी बेंगलोर में यहाँ पे एरोस्पेस इंजीनियरिंग बहुत अच्छा है, प्लेसमेंट बहुत अच्छा है। Climate engineering, earth science, nano science, quantum technology बहुत अच्छी ब्रांच है, और स्मार्ट मैन्युफैक्चरिंग, ये दोनों ब्रांचेस भी बहुत अच्छी हैं और दोनों का प्लेसमेंट बहुत ज़्यादा अच्छा है।
थर्ड कॉलेज आता है that is IIT Madras. IIT Madras की तो हमें पता ही है प्लेसमेंट बहुत अच्छे हैं। तो aerospace engineering, applied mechanics, mechanical one two three में क्या आएगा, thermal design and manufacturing. C two क्या होता है, सी टू मतलब यहाँ पर कोड है, जैसे सी वन, सी टू, ये मतलब स्ट्रीम कोड होते हैं। तो सी टू में एनवायरनमेंट आता है, सी फोर में वाटर हाइड्रोलिक रिसोर्स इंजीनियरिंग आती है, सी एल वन में क्लिनिकल इंजीनियरिंग आती है, एम एम में आता है M M E metallurgical and materials engineering, O E two में आता है ओशन टेक्नोलॉजी। तो ये सारी अपॉर्चुनिटी आपको आईआईटी मद्रास में मिलती हैं एक्सी पेपर के थ्रू। बाद हम बात करते हैं आईआईटी बॉम्बे, जो अपने प्लेसमेंट्स के लिए तो जाना ही जाता है, और मैं बता दूं और हर साल आईआईटी बॉम्बे के प्लेसमेंट हमेशा सबसे अच्छे रहते हैं। यहाँ पर सबसे पहले अपॉर्चुनिटी मिलती है आपको बायोमेडिकल में, इसके साथ साथ ocean engineering, energy system engineering, environment science. M E one two three four का मतलब यहाँ पर है डिजाइन, थर्मल, मैन्युफैक्चरिंग से। इसके साथ साथ एम एम वन का मतलब है material science, M M two का मतलब है यहाँ पे process metallurgy, M M four का मतलब है कोरोजन साइंस एंड इंजीनियरिंग। आपको यहाँ पे स्टील टेक्नोलॉजी ब्रांच यहाँ पर नहीं मिलती है गेट पेपर के थ्रू। इसके साथ साथ टेक्नोलॉजिकल एंड डेवलपमेंट बहुत अच्छी ब्रांच है, education technology and urban systems. बात करते हैं आईआईटी रुड़की, तो आईआईटी रुड़की में आपको इंडस्ट्रियल मेटलर्जी मिल सकता है, material engineering, alternate hydro energy systems, environment. DMC का मतलब है डिजास्टर मैनेजमेंट, पीपी का मतलब है पॉलीमर एंड प्रोसेस इंजीनियरिंग। इनका जो पीपी वाला कैंपस है ये चलता है सहारनपुर के अंदर। मंडी की बात करेंगे तो यहाँ पे मैकेनिकल इंजीनियरिंग में दो स्ट्रीम आती हैं, एक आती है एनर्जी सिस्टम्स और एक आती है मटेरियल्स। के साथ तीन ऑप्शंस आते हैं। आईआईटी भिलाई में मैकेनिकल इंजीनियरिंग, इसका रिव्यू मैं बना चुका हूँ ऑलरेडी। आईआईटी गोवा में मैकेनिकल इंजीनियरिंग, आईआईटी बीएचयू में decision science, one of the best branch है, हंड्रेड परसेंट प्लेसमेंट है, अब अब पैकेज दस लाख के ऊपर रहता है। इसका भी रिव्यू मैं ऑलरेडी बना चुका हूँ। साथ साथ मैं आपको बताऊंगा यहाँ पर आईआईटी पटना है, यहाँ पे सॉरी बीएचयू गलत लिख गया था तो उसको माफ करिएगा, यहाँ पे पटना है। पटना में आपको मेगाट्रॉनिक्स, जिसका प्लेसमेंट इस साल उन्नीस आउट ऑफ ट्वेंटी रहा है, मटेरियल साइंस में भी यहाँ पर आपको एक्सी पेपर के थ्रू मिल सकता है। आईआईटी हैदराबाद स्मार्ट मोबिलिटी पहली ब्रांच है जिसका हंड्रेड परसेंट प्लेसमेंट हुआ है, पिछले साल से ही खुली है और इस बार पहली बार में सबसे पहले इसका हंड्रेड परसेंट प्लेसमेंट हो गया है। आईआईटी कानपुर जो अपने एरोस्पेस डिपार्टमेंट के लिए जाना जाता है, ये आपको मिलता है आपके एक्सी पेपर के थ्रू। फिर आता है आईआईटी जोधपुर में मटेरियल साइंस, आपको आईआईटी दिल्ली में एनर्जी स्टडीज और एरोस्पेस एंड इंजीनियरिंग आपको IIST Thiruvananthapuram Indian Institute of Space Technology में मिल जाएगा। इसके साथ साथ आपको कुछ अलग चीज़ मिलती है, जैसे निटी बॉम्बे में आपको पीजीडीआईई और पीजीडीएसएम दो बहुत ज़्यादा अच्छे कोर्स मिलते हैं। ये सबसे बेस्ट माना जाता है, अगर आपको ये मिल गया तो आपकी लाइफ बन जाएगी। यहाँ का एवरेज पैकेज है पंद्रह लाख से ऊपर, इसके ऊपर मैं जल्दी ही रिव्यू लेकर आऊँगा। यहाँ पर आप बात करते हैं एमएस भी आपको मिल सकता है। एमएस में इसके अलावा भी बहुत सारे ऑप्शंस हैं, पर मुझे जितने पता थे मैंने उतने को कवर किया। जैसे एनर्जी ब्रांच आपको आईआईटी गुवाहाटी में, मैकेनिकल आईआईटी मद्रास में, मैकेनिकल आईआईटी दिल्ली में, एरोस्पेस आईआईटी कानपुर में, एनर्जी सिस्टम आईआईटी मंडी में, and material science and engineering IT Mandi में। तो ये सारी ब्रांचेस थी मैंने जो बताई। ये सारी अपॉर्चुनिटीज जो आपको एक्सी पेपर के थ्रू मिलती हैं। आशा करता हूँ आप लोगों को ये वीडियो अच्छा लगा हो। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को आपको क्या करना है, लाइक करना है, वीडियो को शेयर करना है और चैनल को सब्सक्राइब करना है। बने रहना है, जुड़े रहना है Siddhartha Shukla के साथ। आप लोगों का बहुत नमस्कार।